नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Duniyan पे। मैं पूनम आपके साथ। अयोध्या में श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा से दो दिन पहले हैदराबाद के सांसद और एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी का एक बयान सामने आया है। ओवैसी ने कर्नाटक के कलबुर्गी में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा, विवादित जगह पर रात में मूर्तियां रखी गई, वहां मस्जिद थी और आगे भी रहेगी। जब कांग्रेस के गोविंद वल्लभ पंत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे तो उस जगह पर 500 साल से मुसलमान नमाज पढ़ा करते थे। जब कांग्रेस के मुख्यमंत्री थे तब रात के अंधेरे में मूर्तियां रख दी गई, वहां मस्जिद थी और रहेगी। उन लोगों ने मूर्तियां नहीं निकाली। वहां के तत्कालीन कलेक्टर के के नायर ने मस्जिद बंद कराकर पूजा शुरू कर दी। नायर साहब 1950 के दशक में जनसंघ के पहले सांसद बने। 1986 में मुसलमानों को बताए बगैर ताले खोले गए। बूटा सिंह ने शिलान्यास कर दिया। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बीजेपी और संघ परिवार ने सुप्रीम कोर्ट को वादा करने के बावजूद बाबरी मस्जिद को तोड़ दिया। बीजेपी के पास ये मुद्दा कब आया आपको पता है। 1990 में बीजेपी ने पालमपुर में रेजोल्यूशन पास किया। एक सिस्टमेटिक तरीके से भारतीय मुसलमानों से बाबरी मस्जिद छीन ली गई। बाबरी मस्जिद पर सुप्रीम कोर्ट का यकीनन फैसला है। सुप्रीम कोर्ट हमारे देश की सर्वोच्च अदालत है। धार्मिक विश्वास के आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया कि यह जगह हम मुसलमानों को नहीं दे सकते। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि वहां मंदिर को तोड़कर मस्जिद नहीं बनाई गई। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद मैंने मीडिया को बयान दिया था कि chief justice J S Verma ने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है, ये अमिट है। मैंने ये भी कहा था कि अब कई मुद्दे खुल जाएंगे। इसको अंग्रेजी में कहते हैं Pandora box will be open. Sangh परिवार अब हर जगह जाकर ये बोल रहा है कि वह मस्जिद नहीं थी। मैं कहता हूं कि अगर गोविंद वल्लभ पंत ये मूर्तियां हटा देते तो क्या हम ये दिन देखना पड़ता? अगर 1986 में ताले नहीं खोले जाते तो क्या ये दिन आता? 6 दिसंबर को बाबरी डिमोलिशन नहीं होता तो क्या ये देखना पड़ता? ये हमारे सवाल हैं जिनका कोई जवाब नहीं दे रहा है। अपने आप को सेकुलर बोलने दिल्ली के मुख्यमंत्री और इंडिया में शामिल अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि हर मंगलवार को सरकारी स्कूलों में सुंदरकांड का पाठ होगा। क्या स्कूल का कोई धर्म होता है? अभी तो सबका झगड़ा चल रहा है। झगड़ा ये है कि मोदी नहीं रहते तो हम भी चले जाते। मैं तो सबसे यही पूछ रहा हूँ कि गोविंद वल्लभ पंत 1986 और उन्नीस सौ बयानवे पर आप क्या बोलते हैं? कोई कुछ नहीं बोलता। सबको बहुसंख्यकों का वोट लेना है। नरेंद्र मोदी भी ये करके बहुसंख्यकों को अपने पक्ष में कर रहे हैं। साथ ही ये बताया जा रहा है कि मुसलमानों का भारत की पॉलिटिक्स में क्या मुकाम है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।